3, 2, 1, शुरू, पूर्ण बंदी के इस माहोल में कलकार खाने, दुकाने, व्यापारिक गतिविदियां परभावित हुई हैं, तो किशानों के सामने भी बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई है विराम कोरोना विशानों का परकोप ऐसे समय में हुआ जब गन्य, आलू, प्याज, दलहन वगरह की फसलें खेतों में तयार थी और गेहूं की फसल तयार हो रही थी विराम चीनी मिलें पैराई अवदी समाप्त होने से पहले ही बंद हो गई जिसके चलते गन्य की बहुत सारी फसल अभी खेतों में खड़ी है विराम इससे गन्य किसानों की परेशानिया समझी जा सकती है विराम अब गेहूं की फसल पक कर तयार है पर कटाई के लिए न तो परियाप्त मजदूर मिल पा रहे हैं और न मसीने विराम सामाजिक दूरी बना कर रहने और पांच से अधिक लोगों के एक साथ इकठा न होने का नियम है सो जहां इस्थानिय मजदूर उपलब्द हैं वहां भी कटाई में मुश्किलें पेश आ रही हैं विराम इस साल थोड़े थोड़े अंतराल पर मौसम का मिजाज भी बदलता देखा जा रहा है विराम बारिश की वजह से पहले ही फसलों को काफी नुक्षान पहुँच चुका है विराम ऐसे में गेहूं की कटाई मडाई और फिर बाजार तक पहुचाना किसानों के लिए बड़ी चिंता का विशे बन चुका है विराम इसलिए किसान संगठनों की और से मांग उठ रही है कि सरकार इस मामले में कुछ डिलाई बढ़ते और किसानों के लिए भी राहत पैकेज की गोशना करे जैसे मजदूरों के लिए किया है विराम पैरा दरासल खेती में काम करने वाले बहुत सारे मजदूर एक से दूसरे परदेशों में आवा जाही करते हैं विराम मसलन कटाई के मौसम में बहुत सारे मजदूर बिहार और पूर्वी उत्तर परदेश से पंजाब और हर्याना का रुख करते हैं और फिर वापस अपने घर लौट जाते हैं विराम इसी तरह गैहूं की कटाई और मडाई करने वाली बहुत सारी मसीने राजस्थान पंजाब और हर्याना से दूसरे परदेशों में जाती हैं विराम मगर पूर्ण बंदी की वजह से मजदूरों और मशीनों का आना जाना भी बाधित हो गया है विराम हालां की पंजाब सरकार ने छूट दे दी है की खेती के काम में इस्तेमाल होने वाली मसीनों के आवा गमन पर रोक नहीं रहेगी विराम इसी तरह मजदूरों पर से भी पाबंदी हटा ली गई है विराम यों खेती के काम में कभी वैसी भीडबाड नहीं होती जैसी दूसरी व्यावसाइक गती विदियों में देखी जाती है विराम सामाजिक दूरी के तै पैमाने जितनी दूरी वहां प्राय रहती ही है पर खेती हर मजदूरों की आवा जाही खोलने से खेतों के अलावा दूसरी जगहों पर इसके पालन न हो पाने का खत्रा बना रहेगा विराम इसलिए पंजाब सरकार अगर यह छूट दे रही है तो उसे इस पर मुस्तैदी से नजर रखने की जरूरत है विराम पैरा किसान खेती पर मौसम की मार के अभ्यस्त है विराम पर तैयार फसल की कटाई मडाई न हो पाए उसे मंडी तक न पहुचाया जा सके तो वह दर्द असहय हो जाता है विराम इस वक्त बहुत सारे मजदूर जो सहरों में दिहाडी करते थे या मनरगा वगरह में काम करते थे पोन विराम झाल झाल झाल